आज मंत्रिपरिषद में 6 विषयों पर निर्णय लिए गए हैं। सबसे महत्वपूर्ण निर्णय राज्य में शिक्षा बहाली की और नियुक्ति की नियमावली का निर्णय मंत्रिपरिषद ने आज लिया है। इस नियमावली का नाम होगा बिहार राज्य विद्यालय अध्यापक नियुक्ति स्थानांतरण अनुशासनिक कार्रवाई एवं सेवा शर्त नियमावली 2023। इस नियमावली के तहत अब जो भी नियुक्तियां राज्य सरकार शिक्षकों की करेगी वह अब राज्य कर्मी होंगे, राज्य सरकार के कर्मी होंगे। यह एक महत्वपूर्ण निर्णय है। इससे पूर्व आपको जानकारी होगी कि राज्य सरकार राज्य में पंचायत शिक्षक, पंचायत समिति शिक्षक और जिला परिषद के शिक्षक और नगर निकाय के स्थानीय निकायों के शिक्षक रहा करते थे। अब जो भी नई नियुक्ति होगी अब वो राज्य सरकार नियुक्त करेगी। राज्य सरकार नियुक्ति के लिए एक अलग परीक्षा आयोग के माध्यम से लेगी। तो एक आयोग जो राज्य सरकार निर्धारित करेगी, हो सकता है BPSC, हो सकता है कोई भी आयोग जो है जो निर्धारित करेगी, उसके माध्यम से राज्य सरकार परीक्षा लेगी और परीक्षा के माध्यम से ही अब नियुक्तियां होंगी। इस नियुक्ति में भाग लेने के लिए जो अर्हता होगी वह मैं पढ़ देता हूं। इसकी नियुक्ति की जो अनिवार्य अर्हता है, भारत के नागरिक हों और बिहार राज्य के स्थायी निवासी होना चाहिए, ये पहली अर्हता होगी। विद्यालय अध्यापक के पद पर नियुक्ति हेतु राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा समय समय पर निर्धारित शैक्षणिक एवं प्रशासनिक योग्यता धारित करते हों एवं विशेष विद्यालय अध्यापक के लिए अर्हता भारतीय पुनर्वास परिषद के अनुरूप अनुमान्य होगा। तो ये महत्वपूर्ण एक अनिवार्यता है। राज्य सरकार एवं केंद्र सरकार द्वारा समय समय पर आहूत शिक्षा पात्रता परीक्षा में उत्तीर्ण हो, परंतु वर्ष 2012 से पूर्व नियुक्त एवं कार्यरत शिक्षक जो दक्षता परीक्षा उत्तीर्ण होंगे के लिए शिक्षक पात्रता परीक्षा में उत्तीर्ण अनिवार्य नहीं होगा। विषय विशेष के लिए अलग से विशेष अर्हता का निर्धारण विभाग द्वारा समय समय पर किया जाएगा। तो ये बिल्कुल स्पष्ट होगा कि पहले तो आपकी जो परीक्षा होगी, जो क्वालिफाइंग एग्ज़ाम है, जो राज्य सरकार और केंद्र सरकार के लिए पहले ली जाती थी, उसके क्वालिफाई करने के बाद ही आप सरकार द्वारा जो कमीशन के माध्यम से परीक्षा होगी उसमें आप बैठ पाएंगे। तो पहला एक एग्ज़ाम जो सभी ने लिखा है, चाहे वो टीईटी हो और अन्य जो शिक्षा परीक्षाएं हैं, उसको क्वालिफाई करने के बाद आप राज्य सरकार के कमीशन द्वारा जो सरकार जो कमीशन निर्धारित करेगी उसके माध्यम से जो परीक्षा ली जाएगी तो बहाली उसके माध्यम से होगी।
इसमें न्यूनतम आयु निर्धारित है 21 साल और अधिकतम आयु सरकार द्वारा निर्धारित की जाएगी। जो Sarkari nokri में अधिकतम आयु है वह होगी, लेकिन जो 10 साल की नियुक्ति वर्ष का जो छूट होगा, इस नियमावली के प्रवृत्त होने के पश्चात नियुक्ति के प्रथम संव्यवहार में अधिकतम आयु सीमा में 10 वर्ष की छूट दे होगी। तो इसमें नियमावली में 10 वर्ष का छूट का भी प्रावधान है, जो जो लोग पूर्व में नियुक्त होंगे। इसमें यह खासियत यह है कि इस परीक्षा में जो अभी वर्तमान में जिसको आप कहते हैं 7वें चरण या अन्य चरण जो हैं, वो लोग भी बैठेंगे, परीक्षा लिखेंगे। और साथ ही साथ जो अभी तक जो शिक्षक नियुक्ति, जो गैर सरकारी शिक्षक हैं, जो सरकार के जो नगर निकाय और पंचायत स्तरीय और स्थानीय निकाय के शिक्षक हैं, वह भी इसमें बैठ पाएंगे। तो सभी प्रकार के शिक्षक जो हैं, जो अर्हता रखते हैं, वह बैठ पाएंगे। और इस नियमावली के माध्यम से अगर अर्हता रखते होंगे तो कमीशन द्वारा जो परीक्षा ली जाएगी उसमें बैठेंगे। सभी जो कैंडिडेट्स हैं जो इस परीक्षा में लिखेंगे उनको 3 मौका दिया जाएगा, तो 3 बार लिख सकेंगे और 3 मौके के बाद वह नहीं लिख सकेंगे। ये अभी जो नियमावली है यह नई नियुक्ति और सभी जो नियुक्ति की प्रक्रिया निर्धारित की गई है। और नियुक्ति की प्रक्रिया में यह बहुत स्पष्ट किया गया है कि अब राज्य सरकार जो स्थानीय निकाय के शिक्षक हैं उनकी नियुक्ति नहीं करेगी। राज्य सरकार जो भी अब शिक्षक की नियुक्ति करेगी वह सरकार द्वारा निर्धारित कमीशन के माध्यम से नियुक्ति होगा। ये बहुत ही स्पष्ट है। अब राज्य सरकार ने ये जो नए शिक्षक का जो प्रावधान है, जो इसकी सेवा शर्तें हैं, स्थानांतरण की प्रक्रिया और सभी प्रक्रिया है, और राज्य सरकार के कर्मी होंगे, ये बहुत स्पष्ट कर दिया गया है। आज के दिन में जो हमारे स्थानीय निकायों में जो शिक्षक कार्यरत हैं, यदि वे अर्हता रखते हैं वह भी इस परीक्षा में भाग ले सकते हैं और वह भी परमानेंट हो सकते हैं। साथ ही साथ जो नए प्रतीक्षारत, जो अभी नियुक्ति की प्रतीक्षारत विभिन्न परीक्षाओं में पास किए हैं, टीईटी और अन्य जो परीक्षाएं हैं, वह भी अगर इस नियुक्ति प्रक्रिया में भाग लेना होगा तो उनको भी सरकार द्वारा निर्धारित कमीशन का जो परीक्षा है उसमें बाटक लेकर पास करना होगा।
जो नियोजन पर अभी 4 लाख काम कर रहे हैं वो भी इसमें
वो भी इसमें भाग ले सकते हैं, उनका उम्र की छूट है जैसे जैसे।
मैंने
हाँ, मैंने डिटेल आपको सर्कुलेट कर देंगे।
सरकार उनको परमानेंट अभी नहीं
सीधा नहीं करेंगे आप, जब भी आप करना आपको परीक्षा लिखना पड़ेगा, परीक्षा में पास हो जाइएगा तो आप इस नियुक्ति नियमावली में आप शिक्षक हो जाएंगे।
और उन लोगों को अगर नहीं देना हो परीक्षा तभी वो 60 साल तक काम करेंगे नियोजन में।
अभी उस पुरानी नियमावली में हम लोगों ने कोई ओपिनियन नहीं दिया है। अभी जो वर्तमान में जो शिक्षक नियमावली है, शिक्षक नियुक्ति है, उसी के बारे में चर्चा है।
छठा सातवां अब खत्म हो गया, अब कोई सातवां बहाली अब नहीं होगी।
वो जो चरण था,
देखिए, सरकार ने कहा कि आज के दिन से, आज के दिन जो आज का तिथि है, आज के दिन जो बहाली होगी वो परीक्षा के माध्यम से होगी और सरकार द्वारा निर्धारित कमीशन के माध्यम से परीक्षा होगी।
जो ऑनगोइंग बहाली चल रही थी वो चलती रहेगी।
परीक्षा का भी कोई पैटर्न है क्या?
हाँ, रिजर्वेशन की बात है, सारे राज्य सरकार द्वारा निर्धारित आरक्षण रोस्टर का पालन किया जाएगा और लेकिन साथ ही साथ जो आरक्षण है प्राथमिक एवं मध्य विद्यालय के मूल कोटि एवं स्नातक कोटि के विद्यालय प्रधानाध्यापक के पद पर प्रत्येक विषय में न्यूनतम 50% महिला अभ्यर्थियों की नियुक्ति की जाएगी। जो वर्तमान में शिक्षा में जो आरक्षण लागू है वह यथावत रहेगा, किंतु अन्य जो महिलाओं को छोड़ के अन्य जो राज्य सरकार का जो आरक्षण का नियम है वह लागू होगा। इसके साथ साथ अब सरकार के जो कानून हैं, सरकार के जो नियम हैं, सरकार का जो पेंशन है, सरकार का जो निर्धारित NPS pension है, ये सब लागू होगा। सरकार के जो आचरण है वो लागू होगा। यह नियुक्ति अब जिला संवर्ग के रूप में होगी, जिसमें जिला के अंदर स्थानांतरण का प्रावधान है और अंतर जिला का भी स्थानांतरण का विशेष परिस्थिति में प्रावधान है। संपुष्टि, सेवा संपुष्टि भी उसी अनुसार है, शिकायत अपील भी उसी अनुसार है। और कैबिनेट ने यह निर्णय लिया है कि अब अन्य किसी प्रकार से शिक्षा की नियुक्ति नहीं की जाएगी, शिक्षा की नियुक्ति नहीं की जाएगी। केवल जो सरकार द्वारा निर्धारित कमीशन है उसके माध्यम से परीक्षा होगी और उसी माध्यम से अब शिक्षा नियुक्ति होगी। यह बिल्कुल कैबिनेट ने स्पष्ट निर्णय ले लिया गया है। सप्तम केंद्र पुनरीक्षित वेतनमान संरचना में वेतन जो प्राप्त कर रहे हमारे सरकारी पदाधिकारी कर्मी हैं, उनको 1/1/2023 से के प्रभाव से DA का जो रेट है वो 38 के स्थान पर बढ़ा के 42% हो गया है। राज्य सरकार को इस बढ़ोतरी में 1690 करोड़ की का अधिक व्यय होगा, तो 38 के स्थान पर अब 42% DA होगा। राज्य सरकार ने अपना जो कंटिजेंसी फंड है उसको 350 करोड़ से बढ़ा के 10,000 करोड़ कर लिया गया है। आपको जानकारी होगी, समय समय पे हम लोग कंटिजेंसी फंड से निकासी करते हैं, तो अब ये लिमिट 10,000 करोड़ का होगा, जिसमें आधा प्रतिशत जो 50% होता है वो आपदा के लिए सुरक्षित रखा जाता है। पटना जिला अंतर्गत जो वाल्मीकि का परिसर है उसमें 6.5 एकड़ जो ज़मीन है वह वर्तमान में भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद को आवंटित है। अब वो जो ज़मीन है वो बिपार्ड के एक्सपेंशन के लिए स्थानांतरित कर दी गई है और यह निर्णय लिया गया है। और बिहार पुलिस में ERSS का जो सिस्टम लागू है उसमें जो अंडरग्राउंड केबल नेटवर्क है उसमें जो शुल्क, राइट ऑफ वे शुल्क दिया जाता है ERSS police मुख्यालय और अन्य स्थान के लिए, ERSS के योजना के लिए, तो ये शुल्क राइट ऑफ वे का शुल्क माफ़ हो गया है। और एक पद सृजन का है जिसमें राज्य योजना मद में ग्रामीण विकास विभाग के अंतर्गत जवाहर ग्राम स्वरोजगार योजना के अंतर्गत सृजित जो 102 पद थे उसमें 53 पद अब स्थापना में प्रतिबद्ध परमानेंट पद हो जाएंगे और 39 पद है उसको सरेंडर कर दिया गया।